हलो एवरिवन, वेलकम टो जेबी यूट्यूबर आज मैं आपके लिए बहुत ही खास वीडियो लेकर आई हूँ आज मैं आपको बताऊंगी bleach के बारे में की bleach क्या होती है और वो उसका क्या काम होता और आपके skin को किस तरह से वो improve करती है bleach में बहुत से market में bleach available है वो उसके अंदर बहुत ज़ादा chemical होते हैं जो आपके skin को नुकसान भी पहुंचाते है और जिनकी सेस्टिक स्किन है उनको ब्लीज सूट नहीं करती हैं उनको बहुत ज़ादा उनसे रैडनेस आजाती हैं तो आज मैं आपको होमेट ब्लीज के बारे में बताऊंगी जो बहुत इफेक्टिव है और आप आसानी से घर पर बना सकते हैं वो भी चीज़ें आपको आसानी से आपकी किचन के अंदर अगलेबल हैं और यह बहुत इफेक्टिव है आप इसको अगर हफ़ते में एक बार यूज करते हैं तो आप देखें कि आपकी जो स्किन का कलर हो काफी होतरी लाइट हो जाएगा तो ज़्यादा देर नहीं करते हैं और वीडियो शुरू करते हैं चलिए हम आपको बताते हैं कि किस तरह से आप इस ब्लीज को बना सकते हैं तो सबसे पहले हम इसके अंदर एक चमच हल्दी मिला लेते हैं हल्दियांग के अंदर एंटिवाटी गुण होते हैं जो हमारी स्किन के दाव दबों को दूर करता है और हमारी स्किन के जो कलर है उसको भी इंधेंस करता है अब जो इसमें दूसरी चीज मैं मिलाने जा रही हूँ वो है शेहद यहां मैं इसके अंदर एक चमच इस तरह से शेहद मिला लोगी इस तरह से आप शेहद को मिक्स कर लीजी अब मैं इसमें तीसरी चीज जो मिलाने जा रही हूँ वो है लेमसी की विटामिन सी की गोली आप चाहें तो नीम बू ले सकते हैं मैंने यहां पर लेमसी की यह एक गोली लिया है इसको आप क्रिश कर लेजिए क्रिश करने के बाद इसका पाउडर बना लेजिए और पाउडर को आप इस तरह से मैंने आप इस गोली को पूट लिया है और इस के अंदर जो powder है वो मैं इसके अंदर mix कर दूँँगी अब मैं इसके अंदर मिला रहे हूँ ये गुलाब जल आप किसी भी company का गुलाब जल ले सकते हैं और इसके अंदर मैं थोड़ा सा गुलाब जल add कर दूँगी और ये हमारे blitz बन कर तयार होगी प्रेंट्स ये बहुत एफेक्टिव लीज है और आपकी स्किन के कलर को एक दम ब्राइट बना देगी और एक दम गोरा बना देगी तो चलिए हम इसको लगा लेते हैं तो चलिए ये तयार हो चुकिए है अब इसको अपने चहरे पर मैं आपको अपलाई करके दिखाऊंगी या आपको किस तरह से इसको अपलाई करना है करश चो चाललना देगी झाल झाल तो मैंने अपने चेहरे पर इसको अपलाए कर लिया है अब इसको हम 10 मिनिट के लिए इसी तरह से छोड़ देंगी और फिर इसके बाद इसको बुंगुने पानिशे में वोश कर लोगी उसके बाद आप देखो कि इसका रिजल्ट कितना अच्छा रिजल्ट आता है तो और एक दम बेदाग और साफ बना सकते हैं तो यह बहुत ही इफेक्टिव और जबर्दस रेमेडिय है तो आप अगर इस तरह से मेरी और भी वीडियो देखना चाहते है तो वीडियो को लाइक कॉमेट शेयर कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा फ्र कर दो हो डीडियर कीजिएगा है